धीरे धीरे देश अब लोकसभा चुनाव की तरफ बढ़ रहा है। वहीं राजनीतिक पार्टियाँ भी अब लोकसभा चुनाव का बिगुल फूंक चुकी हैं। एक तरफ जहाँ बीजेपी रैलियों और जनसभाओं पर जोर दे रही है, तो वहीं दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन है जिसमें अभी भी फूट ही नजर आ रही है। हालाँकि राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर जरूर निकले हैं, लेकिन इंडिया गठबंधन में सब कुछ ठीक नहीं दिख रहा है। पश्चिम बंगाल में सत्तारूढ़ और इंडी अलायंस की प्रमुख पार्टी टीएमसी ने राहुल गांधी की न्याय यात्रा से दूर रहने का फैसला किया है। खबरों के मुताबिक टीएमसी ने कहा है कि जब तक इंडी अलायंस में कांग्रेस और दूसरे विपक्षी दलों के साथ बंगाल में सीट शेयरिंग का कोई मान्य फॉर्मूला तय नहीं हो जाता, तब तक पार्टी के न्याय यात्रा में शामिल होने का कोई मतलब नहीं है। टीएमसी ने कहा कि कांग्रेस पहले बंगाल में सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय करे, उसके बाद ही न्याय यात्रा में शामिल होने पर विचार किया जाएगा। बता दें कि यह पहला मौका नहीं है जब ममता बनर्जी की पार्टी ने नखरे दिखाए हों। दरअसल कांग्रेस को बंगाल में टीएमसी दो से अधिक सीटें देने के लिए तैयार नहीं है। कांग्रेस के बंगाल प्रदेश अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी बंगाल में ईडी की कार्रवाई पर चुटकी लेते रहे हैं। उन्होंने तो बंगाल के हालात को देखते हुए गवर्नर रूल लागू करने की मांग तक कर दी थी। इससे टीएमसी बेहद खफा है। बता दें कि राहुल गांधी की न्याय यात्रा अब पश्चिम बंगाल में प्रवेश कर चुकी है और पाँच दिन वहाँ रहेगी। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने इंडिया अलायंस में शामिल सभी दलों के प्रमुखों को पत्र लिखकर उनसे न्याय यात्रा में शामिल होने का आग्रह किया है। इधर बिहार और झारखंड में आरजेडी, जेएमएम के वरिष्ठ नेताओं ने न्याय यात्रा में शामिल होने के संकेत दिए हैं। ये पहला मौका नहीं है जब कांग्रेस के प्रति टीएमसी के तेवर तल्ख हों। इससे पहले भी ममता ने समय-समय पर कांग्रेस को झटका दिया है। ममता ने तीसरी बार सीएम बनने के बाद विपक्ष को एकजुट करने का प्रयास किया था। उनके प्रयास में उल्लेखनीय बात यह थी कि वो कांग्रेस समेत विपक्षी गठबंधन चाहती थी। उन्होंने एनसीपी नेता शरद पवार, दिल्ली के सीएम और आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल और महाराष्ट्र के पूर्व सीएम उद्धव ठाकरे से इस संदर्भ में बातचीत की थी। हालाँकि शरद पवार ने उनके मंसूबे पर यह कहकर पानी फेर दिया कि कांग्रेस बड़ी पार्टी है, उसे अलग रखकर विपक्षी एकता की बात बेमानी है। इसी अंदाज में शिवसेना यूबीटी के नेताओं ने भी सलाह दी। उसके बाद ममता चुप बैठ गई थीं। वहीं विधानसभा के चुनाव में कांग्रेस को पश्चिम बंगाल में एक भी सीट नहीं मिली थी। बाद में एक सीट पर हुए उपचुनाव में वाम मोर्चा समर्थित कांग्रेस उम्मीदवार ने जीत दर्ज की। इस तरह विधानसभा में कांग्रेस का एक विधायक हो गया।
इसके बाद ममता बनर्जी को दो बातों से चिढ़ थी। पहला ये कि कांग्रेस और वाम मोर्चा ने उपचुनाव में हाथ मिला लिया, इससे टीएमसी की पारंपरिक सीट हाथ से निकल गई। वहीं कांग्रेस के बायरन विश्वास उपचुनाव में जीत गए। ममता इस हार को पचा नहीं पाई। मई 2023 में उन्होंने कांग्रेस विधायक को टीएमसी में शामिल करा लिया। इससे कांग्रेस का टीएमसी के प्रति गुस्सा स्वाभाविक था। ये वही समय था जब कांग्रेस राष्ट्रीय स्तर पर विपक्षी एकता की कवायद शुरू हो गई थी। ममता बनर्जी ने कहा था कि राष्ट्रीय दल के रूप में कांग्रेस को यह समझना चाहिए कि क्षेत्रीय दलों की अपनी मजबूरियाँ हैं। कांग्रेस से ममता बनर्जी की खटपट तब भी साफ नजर आई थी जब नीतीश कुमार को उन्होंने विपक्षी दलों की बैठक पटना में बुलाने की सलाह दी थी। ममता इसी बहाने कांग्रेस को उसकी औकात बताना चाहती थी, जो सब कुछ दिल्ली में सेंट्रलाइज रखना चाहती है। ममता की बात खारिज न हो, इसलिए उन्होंने तर्क दिया कि देश में राजनीतिक परिवर्तन का आगाज बिहार से ही होता रहा है। बिहार आंदोलन की भूमि है, भाजपा के खिलाफ पटना में बैठक होने का संदेश दूर तक जाएगा। ममता की बात मानकर ही विपक्षी दलों की पहली बैठक पटना में हुई थी, जिसमें करीब डेढ़ दर्जन विपक्षी पार्टियों के नेता शामिल हुए थे। लेकिन अब जब राहुल की न्याय यात्रा बंगाल पहुँची है तो इससे ममता ने दूरी बना ली है, जिसके बाद अब एक बार फिर से गठबंधन के बगावत के सुर देखने को मिल रहे हैं। Bureau report, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।